Muzaffarpur Railway Station से एक ऐसा मामला सामने आया है, जिसे सुनने के बाद थोड़े हैरान तो आप भी हो जाएंगे। दरअसल रेलवे स्टेशन से कुछ लोग कर्मभूमि एक्सप्रेस से बच्चे की तस्करी कर रहे थे, वो भी बेहद फिल्मी स्टाइल में। कुछ लोग बच्चों को पैसे की लालच देकर कर्मभूमि एक्सप्रेस से दूसरे राज्य ले जाने के फिराक में थे। ट्रेन की बोगी में 16 बच्चे डरे सहमे से बैठे हुए और ठीक उसी के बगल में बैठे वो लोग जो इन मासूम को लेकर जा रहे थे। लेकिन इस पूरे मामले का पुलिस ने भंडाफोड़ कर दिया है। मुजफ्फरपुर रेलवे पुलिस और आरपीएफ को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। जीआरपी Muzaffarpur और आरपीएफ की संयुक्त टीम ने Muzaffarpur जंक्शन पर खड़ी कर्म भूमि एक्सप्रेस से बाल तस्करी में शामिल पांच लोगों को गिरफ्तार किया है। साथ ही उनके पास से 16 बच्चों को बरामद भी किया गया और जीआरपी ने सभी तस्करों के मंसूबों पर पानी फेर दिया। पुलिस और आरपीएफ की संयुक्त टीम ने Muzaffarpur जंक्शन पर खड़ी कर्मभूमि एक्सप्रेस से बाल तस्करी में शामिल पांच लोगों को गिरफ्तार किया है। साथ ही उनके पास से 16 बच्चों को बरामद किया है। सभी बच्चों को अमृतसर ले जाने की तैयारी चल रही थी, लेकिन जीआरपी ने उससे पहले ही पांचों को गिरफ्तार कर लिया। जीआरपी Muzaffarpur थाना अध्यक्ष दिनेश साहू ने बताया कि Muzaffarpur Railway Station पर आरपीएफ और जीआरपी के संयुक्त चेकिंग अभियान के तहत जब गाड़ी संख्या एक दो चार शून्य सात Karmabhoomi express Muzaffarpur railway station platform संख्या दो पर आकर खड़ी हुई तो देखा कि उस गाड़ी के साधारण बोगी में कुछ बच्चे सहमे हुए हैं और पांच व्यक्तियों की तरफ इशारा कर रहे हैं। फिर क्या, पुलिस ने संदेह के आधार पर तुरंत सभी को नीचे उतार लिया। पुलिस ने बताया कि संदेह के आधार पर पांचों व्यक्तियों को 16 बच्चों के साथ Muzaffarpur railway station platform number दो के पश्चिम अंतिम छोर के पास उतार लिया गया। पूछताछ के दौरान में 16 बच्चों के द्वारा बताया गया कि पांचों व्यक्ति कुछ पैसों का प्रलोभन देकर बाहर अमृतसर काम कराने के लिए लेकर जा रहे थे। हालांकि सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है और सभी बच्चों को रेलवे चाइल्ड हेल्पलाइन Muzaffarpur को सौंप दिया गया है। बाल तस्करों के इस गिरोह के बंगाल के रहने वाले रेणु सिन्हा, इनकारू सिंह और कटिहार के रहने वाले मोहम्मद फारूक, खगड़िया के रहने वाले हीरालाल सदा और मधुबनी के रहने वाले मिथिलेश कुमार यादव को गिरफ्तार किया गया है। वहीं 16 बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए रेलवे चाइल्ड हेल्पलाइन Muzaffarpur को सुपुर्द कर दिया गया। सभी आरोपियों पर अग्रिम कार्रवाई की जा रही है।